होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अगर आपको मेरे vlogs अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना मत भूलिए। शादी से पहले किचन में काम करने के लिए जाने से हम सबकी जान जाती है और ऐसा लगता है कि हम एक ऐसे महाज पर खड़े हैं जो पता नहीं कब तय पाएगा। अम्मी के बार बार कहने पर हम अम्मी से बचना शुरू कर देते हैं और हम उस जगह पर बिल्कुल नहीं बैठते जहाँ पर अम्मी मौजूद हों, क्योंकि हम लोगों को पता होता है कि अम्मी ने कोई ना कोई काम जो है वो हमें कह देना है। और शादी से पहले कामों के लिए हम बहनों में खूब लड़ाई का हो जाना कि अगर रोटी मैं पका रही हूँ या खाना मैंने बनाना है तो बर्तन तुम धोगी। और कभी कभार तो आप लोग सोच नहीं सकते कि बर्तन धोना भी हमें एक महाज ही लगता है। लेकिन कितने अच्छे दिन होते हैं ना वो, जब हम छोटे छोटे कामों पर एक दूसरे से लड़ते हैं। और आजकल हमारी लाइफ ऐसी हो गई है कि हम सारे काम जो हैं वो ख़ुद ही कर लेते हैं। हांडी बनाने से लेकर रोटी पकाने तक, बर्तन धोने से लेकर कपड़े धोने तक, और तो और घर के बहुत सारे काम हम ऐसे कर लेते हैं जैसे कोई बात ही ना हो। या तो वो सारे काम हम इतने फटाफट इतने मिनटों में कर लेते हैं कि ये तो हमारे लिए मामूली सा काम था। वही काम जो शादी से पहले हमें एक महाज लग रहा होता है, शादी के बाद हम लोग वो काम फटाफट कर लेते हैं। इन सब कामों के साथ साथ हमें ससुराल वालों को भी खुश करना पड़ता है, उनके नखरे उठाना पड़ता है और बच्चों को गोद में लेकर भी काम करना पड़ता है। ससुराली रिश्ते हम सबको निभाने पड़ते हैं, चाहे जैसे भी हों। अब ये आगे हर औरत का अपना नसीब होता है कि उसको कैसा ससुराल मिलता है। बात सिर्फ इतनी सी है कि आजकल की औरत जो है वो एक मल्टीटास्क वुमेन बन गई है, जिसमें उसने ना सिर्फ बच्चों को संभालना है, ना सिर्फ घर को संभालना है, घर के काम भी करने हैं, बल्कि ये सारी चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ एक औरत ही कर सकती है। ये कमाल मैं तो यही समझती हूँ कि किसी मर्द को हासिल नहीं है, क्योंकि बहुत सारी औरतें घर को संभालने के साथ, बच्चों को संभालने के साथ, अपने ससुराल को संभालने के साथ साथ बाहर काम भी करने निकलती हैं, साथ साथ अपने हस्बैंड्स को फाइनेंशियली सपोर्ट भी करती हैं। तो आजकल की औरत जो है वो एक जादूगरनी की तरह मल्टी टास्क वुमेन बन गई है। मैं भी उन्हीं औरतों में से एक औरत हूँ जो कि ये सोचती है जिसने सुबह होनी है और किचन के काम से अपना काम स्टार्ट करना है। और इसमें मुझे कोई गलत बात भी नहीं लगती, क्योंकि मैं एक हाउस वाइफ हूँ और ये मेरी ड्यूटी है।
कि मैंने घर के सारे काम भी करने हैं, बच्चों को भी देखना है और उसके साथ साथ अगर कोई परेशानी है उसको भी सॉल्व करना है। और मेरी तो ये पूरी कोशिश होती है कि जो भी परेशानी हो तो वो परेशानी सबसे पहले मैं ख़ुद सॉल्व करूं, बाद में जो है वो मेरे हस्बैंड तक जाए। क्योंकि मेरे हस्बैंड अल्लाह का लाख लाख शुक्र है बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव हैं, बिल्कुल भी ऐसे नहीं है। तो जितना उनसे हो सकता है वो मेरा साथ देते हैं, जितना मुझसे हो सकता है मैं उनका साथ देती हूँ, और जितना आप लोगों से हो सकेगा तो आप लोग भी मुझे यकीन है मेरा पूरा पूरा साथ देंगे। बहरहाल बात थी Aj ki aurat की, तो आज की औरत जो है वो पहले वाली औरतों की तरह बिल्कुल नहीं रही जी, कि जिस तरीके से पहले औरतों को बहुत ज़्यादा जो है वो डर लगता था। जैसे कि मैंने अपने पहले vlogs में भी बताया कि मुझे पहले बहुत डर लगता था, लेकिन जब मैंने देखा कि आज की औरत ख़ुद अपने पैरों पे खड़ी हो सकती है तो मैं क्यों नहीं हो सकती, या मेरे में क्या कमी है, मुझे भी ये स्टेप लेना है, मुझे भी अपने पैरों पे खड़ा होना है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ अपनी डेली रूटीन को शेयर किया करूं। आजकल वैसे मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ क्योंकि हम लोग जिस मकान में आए आपको पता है कि ये रेंट का मकान है, और अब जो इस मालिक मकान है, इस मकान के जो मालिक हैं यानी उन्होंने हमें ये कह दिया है कि वो इस मकान को सेल कर रहे हैं। तो अब कभी कभार जब मैं बैठी होती हूँ तो मैं यही सोचती हूँ कि आजकल आपको पता है कि रेंट के घर भी जो है ना वो जल्दी जल्दी अवेलेबल नहीं है, यानी नहीं मिलते, ढूंढता रहता है इंसान। और फिर मेरे हस्बैंड ने जो है वो सुबह से शाम तक शॉप पे जाना होता है, वो उनके पास इतना टाइम भी नहीं होता कि वो टाइम निकालें और घर को जो है वो ढूंढें कि कहाँ पे घर लेना है कहाँ नहीं लेना, क्योंकि ज़ाहिरी बात है घर लेने से पहले जो है वो हमें इर्द गिर्द के मोहल्ला देखना पड़ता है, उस मोहल्ले में रहने वाले लोगों को भी देखना पड़ता है। क्योंकि मैं तो यही समझती हूँ कि मैं घर में जो है वो सारा वक्त अकेली होती हूँ और हस्बैंड मेरे शॉप पर होते हैं, तो एक ऐसी जगह पर मैं घर लूँ जहाँ बहुत सारे काम मैं ख़ुद निपटा सकूँ ना, कि कभी कभार मुझे बाज़ार भी निकलना हो तो मुझे जो है वो ज़रा सी भी हिचकिचाहट महसूस ना हो बाज़ार जाने में। तो मेरी दो छोटी बेटियां हैं, I hope जैसे मैंने आप लोगों को बताया तो आप लोग मेरी इस मजबूरी को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। बहरहाल आप लोग दुआ कीजिएगा मेरे लिए। यहाँ पर जो है वो मैं सालन बना के भी जो है वो खंडियाँ बनाई थी तो बिल्कुल रेडी हो चुकी थी और बहुत ही मज़े की थी टेस्ट में। तो लास्ट में जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपना न्यू ड्रेस। अभी अभी जो है ये स्टिच होके आया था दर्जन से, और इसकी फिनिशिंग देखें तो आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जैसे ये टेलर से सिल के आए, लेकिन बिल्कुल भी नहीं, ये मेरी दर्जन ने स्टिच किया और बिल्कुल इंतहाई मुनासिब रेट पे स्टिच करके दिया है। तो I hope आपको मेरा आज का vlogs अच्छा लगा होगा। अल्लाह हाफिज़।